हे गाईज, वेलकम बाग तो माँ चानल गाईज, आज की जो वीडियो है उसमें हम पढ़ेंगे दगर्ल हू क्यान जो की लिखी थी आमा आटा आईदू ने गाईज, इस वीडियो में हम इस नौवल का पूरा क्रिटिकल आनलिसिस पढ़ेंगे अगर आपको इसकी समरी जाननी है तो आप मेरी दूसरी वीडियो है, उसको देख सकते हैं तो आईए शुरू करते हैं आज की वीडियो गाईज, ये जो नौवल है वो हमें एक फीमेल के परिस्पेक्टिव से बताई गई है और वो भी एक बहुत ही छोटी गर्ल है जुसका नाम है एजवा जो की रहती है एक विलेज में अपनी मदर और ग्रांड मदर के साथ तो गाईज, आपके लिए बात जानना बहुत जरूरी है एक्जाम पॉइंट ओफ यू से कि हमें इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर जितनी भी आफरिकन वुमेन है उनकी कंडिशन दिखाई गई है और साथी साथ ये भी बताया गया है कि ये जो आफरिकन वुमेन है इनकी ये जो कंडिशन है ये कोई नाचरल चीज नहीं है या फिर कुछ ऐसा नहीं है कि उन्होंने इनहेरिट किया हो या फिर उनको ऐसा ही रहना है जिन्दगी भर बलकि ये जो आफरिकन वुमेन की कंडिशन है ये सोसाइटी ने ही क्रियेट करी है जैसा कि इस शॉर्ट स्टोरी के अंदर हमें बताया गया है और बच्चों को संभालना तो हम कहे सकते हैं कि उनको एजुकेशन के राइट्स बिल्कुल भी नहीं होते अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये स्टोरी हमें एक सेवन येर्स ओल्ड गर्ल है उसके परिस्पेक्टिव से बताई गई है तो इसी वज़े से हमें बताया जाता है कि वो अच्छे से अपनी बातों को शेर नहीं कर पाती या फिर आप कह सकते हैं कि जो भी उनका पॉइंट अफ यू है वो दूसरों को बता नहीं पाती क्योंकि उनकी जो लैंगवेज है वो प्रॉपर नहीं है तो इसी से एक और पॉइंट निकल कर आता है जो इंपोर्टेंट है आपके एक्जाम के लिए जिसमें आपसे ये भी पूछा जाता है कि बताओ कहां पर इंपोर्टेंज बताई गई है लैंगवेज की तो आप लोग इजीली बता सकते हैं कि जो एजवा है उसको प्रॉब्लम है कि वो प्रॉपर लांगवज नहीं बोल पाती है और इसी वज़े से जो उनके अंदर के थॉट्स होते हैं वो दूसरों को कनवे नहीं कर पाती है इवन अपनी नानी को भी अब आगे हमें बताया गया है कि जो इसमें नाना है मतलब कि जो एजवा की नानी है वो एक सिंबल है पेट्रियार्गी का या फिर आप कह सकते हैं कि वो इस सोसाइटी को रिप्रेजेंट करती है जो कि आफ्रिकन सोसाइटी है जो कि मोसली मेल डॉमिनेंट सोसाइटी है और साथी साथ जो नाना का character है वो childish character है मतलब वो बहुती साथ childish nature की है क्योंकि वो हसती है जब भी जो रोती भी है तब भी और उसकी वाते भी नहीं समझ पाती और जो नाना है वो हमें end में पता चलता है कि वो change भी हो जाती है अपने character में बहुत सारे changes कह सकते हैं या बदलाव लेकर आती है मतलब कि जैसी हमें शुरू में represent करी गई है वो वैसी end में नहीं होती तो इससे हम कह सकते हैं कि जो नाना का character है वो woman submission को दिखाता है कि कैसे एक जो woman है उसे society में रहना पड़ता है सारे rules follow करके और वो ही ये चीज भी अपनी बेटी और अपनी पोती के अंदर भी यही चीज चाहती है बट end में जो एज्जोवा होती है वो अपने character से नानो को change कर देती है अब अगर आपने summary पड़ी होगी तो आपने शुरू में देखा होगा कि नैना बार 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 जो narrator की mother होती है और जो एज्जोवा होती है उनको बोलती रहती है कि इसकी टांगे कित्ती पतली है ये कुछ नहीं कर सकती ये child beer नहीं कर सकती और education rights से भी उन्हें मना करती है कि इसे पढ़ाना नहीं है बट फिर भी वो end main सब चीजों को समझती है जब एज्जोवा अपने आपको proof कर देती है कि नहीं वो ऐसी नहीं है और वो ये child beer नहीं के लावर भी बहुत कुछ कर सकती है तो इसी वज़े से हम clearly ये चीज़ देख सकते है कि जो नाना का character है वो एक पूरी society को represent करता है कि कैसे वहाँ पर ये सारी चीज़े होती थी और women's को मना करा जाता था मतलब उनको बिलकुल भी कोई education rights नहीं होते थे और साथी साथ उनको child bearing जो था उनका main occupation या काम माना जाता था उसके लावा women's जो थी वो कोई और चीज़ कर ही नहीं सकती थी अब जो next character है वो है मामी का जो कि इसके अंदर हमें देखने को मिलता है कि जो मामा है वो बहुत ही जादा एक silent character है और जब नाना उन्हें सुनाती भी है या कुछ कहती भी है तो वो सहन कर लेती है वो कुछ गलत जवाब नहीं देती उनको कभी भी पर वो चाहती है कि जो उनकी बेटी है वो पढ़े education gain करे ताकि वो अपनी life में कुछ और कर पाए और ये जो society है इससे बाहर निकल पाए अब साथी साथ जो मामी है वो अपना experience भी share करती है जब वो जोगी एच की थी तो वो कहती है कि वो भी जाना चाहती थी school वगेरा बट वो नहीं जा पाई लेकिन वो ऐसा अपनी बेटी के साथ बिलकुल नहीं करना चाहती वो चाहती है कि वो जाए पड़े लिखे तो इससे हम कह सकते है कि जो मामी है वो समझती है कि क्या importance है education की एक child की life में अब जो एक और इसमें symbol कह सकते हैं आप वो है school का अब जो school है वो हमें एक symbol बताया गया है consolation का मतलब की जैसा कि हम देखते है कि जो नाना है वो मना करती है कि नहीं school नहीं जाना पर जो मामी है वो सोचती है कि मतलब मेरी बेटी जाए पढ़े लिखे ताकि वो इस society से बाहर निकल पाए और अपनी चीजें खुद कर पाए इसी वज़े से जो school है उसको एक symbol बोला गया है consolation का और साथी साथ जो नाना भी है वो भी एक बार गुसे में कह देती है कि ठीक है ये अपनी लेग्स तो इसकी इतनी पतली है तो अपनी लाइफ के साथ और कुछ तो करने ही सकती पता नहीं इसकी लेग्स इतनी पतली है इसकी शादी हो भी ना हो कोई लड़कर से accept करे भी ना करे और अगर कर भी लिया फिर ये बच्चे के सब पैदा करेगी ये सारी बाते नाना के मन में चलती रहती है तो वो भी एक तरीके से जो स्कूल है उसको कॉंसलेशन का सिंबल मानती है अब आगे हमें बताई गई है जो importance है education की एक woman की life में तो सबसे पहली तो ये होती है कि वो जो education है वो क्या करती है woman को freedom दिलाती है दूसरी importance है education की कि वो help करती है woman के enlightenment में और तीसरी चीज़ है कि जो education है वो help करती है एक woman को अपनी life में जो इतनी सारी चीज़ें होती है उनके सामने उसमें से एक pick up करने के लिए आप कह सकते हो उनको जो इतनी सारी wide range की choices होती है उनमें से अपने लिए क्या सही है और क्या गलत है उसको select करने में साथी साथ ये decision making में भी help करती है एक woman को और सबसे important इस story के हिसाब से जो point बनता है वो ये है कि education एक woman को help करती है ये decide करने में कि एक लड़की जो है उसको wife और mother के लाव़ भी क्या बनना है या क्या achieve करना है अपनी life में जैसे कि आप इसमें से एक example भी दे सकते हैं स्टोरी में कि जब एड जोगा selection हो जाता है और वो जीत के लाती है cup तो इससे पता चलता है कि जो एक woman है वो एक mother और एक wife के लाव़ भी बहुत कुछ कर सकती है achieve अपनी life में गाईज एक और point जो है important आप से ये भी पूछा जा सकता है कि जो story है वो narrate किस person में की गई है वो दोनों को ही criticize करती है मतलब अपनी बेटी को भी जो मामी है और अपनी narrator को भी narrator को करती है उनकी legs के लिए और जो मामी है उनको criticize करती रहती है कि तुमने कैसा husband choose किया है guys अगर आप से पूछा जाए कि इसके अंदर social cultural constructs कहां कहां दिखाए गए है तो आप कह सकते है ये कुछ points है आपके सामने इन में से कि सबसे पहला gender hierarchy में कि कैसे जो male है उनको superior दिखाया गया है और जो females है उनको inferior दिखाया गया है कि जो males है उनके हाथ में तो सारी power है वो सब चीज़े कर सकते है बड़ जो females है उनके पास इतनी नहीं है और उनका काम क्या है कि जो males है उनको बस submit कर देना कि हाँ जो males कह रहे हैं वो ही सही है या जो males करना चाहते हैं वो ही women's करेंगी आगे next point है marriage का जैसा कि इसके अंदर दिखाया गया है दूसरा है womanhood और एक और है इसके अंदर जो है female inferiority अब आगे जो एक और important topic बनता है इस short story से वो है significance of a joa's leg कि क्या importance है या क्या significance है जो a joa की legs है उसकी जो आप लिख सकते हैं कि जो a joa की legs है वो एक symbol की तरह यहां पर act करती है और यह दिखाती है कि जो woman है वो जितने भी male constructed जो चीजे बनी हुई है उनको तोड़ कर या फिर social boundaries जो भी है उनके उपर लागू करी जाती है उनको तोड़ कर आगे निकल सकती है और ऐसा जरूरी नहीं है कि जो बस male कहेंगे उन्हें वो ही करना है बलकि वो काफी कुछ कर सकती है अपनी life में अब दूसरा point इसमें ये भी बनता है कि जो एज़ोग की legs है वो एक symbol दिखाया गया है कि कैसे एक bad चीज को भी change करा जाता है अच्छी चीज में जैसे कि हमें नाना का character दिखाया गया है कि वो बहुत बुरी है starting में बड़ जो एज़ोग की legs है उन्होंने ही कुछ ऐसा कमाल किया कि जिसकी वज़े से जो नाना का character इतना बुरा है वो अच्छा बन गया अब इसके अंदर बताया गया है बहुत कुछ बन सकती है जो उसे बनना है अब आप ये भी कह सकते हैं कि जो एज़ोग की legs है वो दिखाती है कि कैसे एक society का जो perspective है या सोच का तरीका है उसको change किया जा सकता है चली अब चलते हैं हमारे next topic की तरफ जिसका नाम है Feminism in the Girl Who Can Guys, 100% तो नहीं बढ़ हाँ आप ही कह सकते हैं कि 50% chances है कि ऐसा question आ सकता है इस poem से कि जिसमें आप से पूछा जाएगा कि जो the girl who can है उसके अंदर आपको Feminism कहा कहा देखने को मिलती है तो Guys, आप अपने answer में लिख सकते हैं कि जो the girl who can है उसके अंदर काफी जादा हमें Feminism को देखने को मिली है सबसे पहला तो यही कि इसके अंदर हमने देखा mostly जो है वो female characters है दूसरी चीज़ आप ये भी बता सकते हैं कि इसके अंदर जो है woman का struggle दिखाया गया है कि कैसे उसे एक मा का रोल भी निबाना होता है wife का भी और उसके बाद society को भी गलत प्रूफ करके आगे बढ़ना होता है और जबकि society जो है उसके इतनी सारी restrictions लगाती है उसके बाद भी उसे अकेले ही लड़के सब को गलत प्रूफ करना पड़ता है तो आप इसमें easily बता सकते है जो भी आपको I do बताना चाहरी है कि जितने भी ये myths है ये सब society ने ही create किये है कि जो women's है वो ये इस चीज़ के लिए बनी है या सिफ यही कर सकती है जबकि ऐसा कुछ नहीं है women's जो है वो बहुत कुछ कर सकती है अपनी life में और ये जितने भी society ने उनके उपर foundations लगाई है या फिर अपने perspective रखे है उनसे आगे भी वो निकल सकती है अगर वो चाहे तो अब अगर हमें इसकी पूरी जो the girl who can है इसके conclusion की बात करें तो हमें यही clear होता है इससे कि जो हमारी writer है वो हमें यह बताना चाह रही है कि जो भी यह चीजे बनाई गई है society के through यह सब कुछ एक stereotypes है जो society ने ही create करें है और women's के उपर लगाए है जबकि ऐसा कुछ नहीं है यह सब कुछ stereotype या myth है और completely false है यह सारी चीजे और जो society के perspective को change करने की बात आती है वो सिर्फ और सिर्फ एक women के हाथ में है और उसके acts और उसके movements के उपर कि वो कैसे changes एक society में लाना चाहती है और I do अपनी जो character है जो उसके through भी हमें यही बता रही है कि कैसे उन्होंने अपनी जो उनकी weakness थी जो उनकी grandmother सोचती थी कि इसकी legs तो कुछ नहीं कर सकती बट फिर भी उन्होंने अपनी legs को ही एक powerful weapon की तरह यूज करके जो grand mother है उनको जूटा साबित कर दिया तो guys यहीं पर यह video end होती है अगर आपको यह video अच्छी लगी हो और आपके लिए helpful हो तो इसे like करना ना भूले और साथी साथ channel को subscribe भी कर देना Thank you